दॉक्टर बत्राज जो होमी पाते क्लिनिकी सबसे बड़ी चैन है इनों ने आज देली में भारत के पहले और दुनिया के सबसे आधुनिक एक्सोसोम बेस्ट टार्गेटेट हेयर ट्रेटमेंट एक्सोजेन की शुरुआ की है यह ट्रेटमेंट पुरिशोग और महिलाओ में अनुवाशी कानों से होने वाले बालों के जड़ने की समस्या को ठीक करने के लिए बनाया गया है इस नए ट्रेटमेंट को शहर में एक प्रेस वार्था के तुरां पेश किया गया जिसमें बताया किया कि यह विशेश फॉर्मूला तीन महिनों के अंदर असर्व दिखाने के लिए जिकित सकी अरूप से प्रवालित है यह नया ट्रेटमेंट बालों को फिर से उगाने और एक्सोसोम्स कोशिकाओं की अलग-अलग प्रक्रियाओं को नियांदित करने में एहम भूमी का निपाते हैं और यही इस ट्रेटमेंट का मुख्य आधार है इस प्रक्रिया में सबसे पहले ग्रोथ फैक्टर से भरे एक्सोसोम्स को सेर्की तवचा से उन हिस्सों में छोड करके नई कोशिकाओं की बनने की प्रक्रियाओं को तेज करते हैं जिससे बालों का जड़ना रुख जाता है और नए बाल उगने रखते हैं इस उसे पर डॉक्टर बत्रास हेल्ट के वोईस चेर्पैन और प्रभंत निदेशक डॉक्टर अक्षे बत्रा जो काते हैं कि अब बाल चड़ने की समस्या 21 साल की उम्र में ही शुरू हो जाती है वहीं 50 प्रतिशत पुर्शों और 22 प्रतिशत मैलाव को पैटन बालनेस की समस्या होती है जो चिंदा का विश्य है जी देश में जो हैरफॉल की प्रॉब्लम में वह बहुत बढ़ती जा रही है और उसका एज भी घटता जा रहा है तो पहले 30 साल की उमर में यह शुरू हो रहा था अब जाकर यह 20 साल की उमर में हो रहा है और इसके लिए डॉक्टर बतराज ने वर्ल्ड की सबसे लेटेस्ट ट्रीटमेंट लाँच की है जिसका नाम है एक्जुजन और इस ट्रीट पाल जट्रीटमें साल की मर में गटैंड जालओन त्रीटमें और शुप्टन की इसा लगस्ट आपर यह है जुटव बीजाचित टूए blue जाता है एकց पाल जट्नी जाब पाल जने पम्या जन बजह चान al जटेन की बजुजन की बज़ता है ट्रेश घिसे बही का देखा जाये तो anemia is a very important cause for hair loss जहाँ पर्टिकुलरी महीलाओं में जो हमोगलोबिन होता है और आयन होता है खून में वो कम हो जाता है that is one reason thyroid की जो बिमारी होती है अगर thyroid ज्यादा हो या कम हो दोनों में thyroid दोनों में बाल जड़ते हैं polycystic ovaries है जहांके यंग महिलाओं को about 25% of young girls are suffering from this condition this also gives rise to hair loss और सबसे जो जरूरी और सबसे ज्यादा reason है वो है hereditary hair loss जहां पे about 50% of men in India suffer and about 20% of women तो exogen जो है वो एक targeted treatment है एक precise treatment है इसमें 1470 growth factors है और ये growth factors जो hair root तक जाकर फिर उनका action चुरू होता है और इनका role ये है कि जो आपके बाल ज्ड़ रहे हैं जो आपके बाल तोड़े age हो रहे हैं उन्हें जाकर जगाया जाए और ये growth factors उन्हें जाकर फिर grow होने के लिए प्रमोट करते हैं और इनसे जो है आपको ज़ड़ने के समझ से है वो कम होती है और आपके जो बाल ज़ड रहे हैं वो भी वाँपस आजाते हैं. We are getting very good results with exogen. It's about 90 to 95 percent result. Again, it depends on the type of patient and the type of hair loss, but in general, about 90 to 95 percent of patients are experiencing very good hair growth. And Mr. News के लिए नई दिल्लिस से Bijजश कुमार की रिपूर्ट. तकलीफ उठने बैठने की नहीं? तकलीफ बवासिर की है. बवासिर फिशर, भगंदर, पाइलोनियल साइंस का आईरुवेद तथा आधुनिक लेजर से उपचार कॉल या विजिट करें.